नमस्कार, मैं हूं आशीष त्रिपाठी आपके साथ। और लोकसभा चुनाव से पहले congress पार्टी में भगदड़ है कि थमने का नाम नहीं ले रही। आज भी भोपाल में congress के दो पूर्व विधायक Arunodaya Choubey और Shivdayal Bagri भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव और प्रदेश bjp के अध्यक्ष VD Sharma ने साफा पहनाकर congress नेताओं को भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता दिलाई। दोनों नेताओं के साथ कई कार्यकर्ता भी bjp में शामिल हुए हैं। Arunodaya Choubey सशक्त और ताकतवर नेता के रूप में जाने जाते हैं, जबकि Shivdayal Bagri अनुसूचित जाति के बड़े नेता हैं। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कैलाश जोशी के बेटे और congress नेता Deepak Joshi के भी bjp में शामिल होने की चर्चा थी, लेकिन फिलहाल उस चर्चा पर विराम लग गया है, या यूं कहें कि वो टल गया है। क्या फिर से इसकी चर्चा जोर पकड़ेगी? क्या एक बार फिर अब बातें इसकी जोर पकड़ेंगे कि Deepak Joshi bjp में आ सकते हैं? लेकिन फिलहाल इस पर विराम लग गया। लेकिन Shivdayal Bagri और Arunodaya Choubey भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो चुके हैं। और इस मौके पर VD Sharma ने कहा कि लोगों का congress में विश्वास टूट गया है। congress भगवान राम की अवहेलना करती है। जिन लोगों को पीएम मोदी के विचार पर विश्वास है वो सभी bjp से जुड़ रहे हैं। VD Sharma ने बताया कि 13 मार्च से 22 मार्च तक बूथ विजय संकल्प अभियान चलेगा। हर दिन सीएम से लेकर मंत्री, प्रदेश अध्यक्ष, संगठन पदाधिकारी बूथ पर जाएंगे और हर बूथ पर 370 वोट बढ़ाने का संकल्प लिया जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा कि कमलनाथ और दिग्विजय सिंह को जनता ने नकार दिया है।
भारतीय जनता पार्टी में तो यात्रा है, ये अभियान है, चलता जा रहा है और लोग आते जाएंगे, कारवां बढ़ता जाएगा। और मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी के विचार, हमारे नेतृत्व, हमारी नीति पर जिन्हें विश्वास है और देश के अंदर लगता है, जैसे अभी कहा ना कि आदिवासी समाज के, भील समाज के मेरे गुरौर के पूर्व विधायक शिवदयाल जी बागरी साहब बात करेंगे तो आपको उनके मन की पीड़ा क्या है, क्यों आखिर congress से लोगों का मोह भंग हुआ है। भगवान राम कोई व्यक्तियों के श्रद्धा आस्था के मात्र केंद्र नहीं है, करोड़ों करोड़ लोगों के लिए कण कण में विराजमान है। वहां congress अवहेलना करती है। अभी तक के चुनावों में जो वोट मिले भाजपा से, उसमें 370 की वृद्धि करना, तो भारतीय जनता पार्टी ने बूथ विजय अभियान 370 प्लस का लक्ष्य लेकर के 13 तारीख से 13 तारीख से अभियान की शुरुआत होगी। 10 दिन के अभियान में प्रतिदिन 2 घंटे बूथ पर प्रवास सभी नेताओं का, सभी कार्यकर्ताओं का मध्य प्रदेश के 64,523 बूथों पर चलेगा।
और सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने भी congress पर निशाना साधा। सीएम ने कहा कि congress का माहौल खुद congress नहीं समझ पा रही। congress 2 कदम आगे जाती है, 6 कदम पीछे जाती है। congress खुद ही कंफ्यूज है।
सबको मालूम है अयोध्या में भगवान श्री राम का 22 जनवरी को यशस्वी प्रधानमंत्री और हमारे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के माननीय सरसंघचालक सबकी मौजूदगी में भगवान की प्राण प्रतिष्ठा हुई थी। और वो भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा नहीं हुई, एक तरह से भारत का सांस्कृतिक अनुष्ठान पर्व के आधार पर पूरे भारत के अंदर ये एक अलग उत्साह, उमंग और ऊर्जा का वातावरण हुआ है। ऐसे में हमने सबने तय किया कि मंत्रिमंडल के साथ मैं स्वयं 4 मार्च को अयोध्या जाने वाला हूँ।
और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ का बड़ा बयान, जबलपुर से चुनाव लड़ने की अटकलों को खारिज किया। मैं छिंदवाड़ा किसी भी हालत में नहीं छोड़ूंगा, कमलनाथ का कहना। और 5 दिवसीय दौरे पर छिंदवाड़ा पहुंचे कमलनाथ और उनका स्पष्ट कहना कि मैं छिंदवाड़ा को नहीं छोड़ने वाला। दरअसल जिस तरह से चर्चा चल रही थी क्या वो अपनी सीट बदल सकते हैं, जबलपुर से चुनाव लड़ने की अटकलों को खारिज करते हुए उन्होंने स्पष्ट किया कि मैं छिंदवाड़ा को नहीं छोड़ने वाला। छिंदवाड़ा लोकसभा जहां से कि नकुलनाथ अभी सांसद हैं, बहरहाल देखना होगा कि नकुलनाथ चुनाव लड़ते हैं या कमलनाथ, लेकिन फिलहाल उन्होंने छिंदवाड़ा नहीं छोड़ने की बात कही है।
उनकी मर्जी।
पर लेकिन सर, ये बड़े नेता जो भाजपा में जा रहे हैं उसके बाद congress कार्यकर्ताओं में तो हताश का।
कौन से बड़े नेता? Arunodaya Choubey, आज मुझे अभी खबर आई, उन्होंने तो पहले ही congress से इस्तीफा दे दिया था।
या Deepak Joshi भी जा रहे हैं दोबारा।
वो तो वहीं के थे।
और लोकसभा चुनाव से पहले मध्य प्रदेश में सियासत गरमाई हुई है। congress से कई नेता bjp में शामिल हो रहे हैं और इस बीच bjp के सीनियर नेता और पूर्व मंत्री कुसुम मेहदेले अपनी ही पार्टी के मंत्री से नाराज हो गई। पूर्व मंत्री कुसुम मेहदेले ने डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ला के व्यवहार पर नाराजगी जाहिर की। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट कर उप मुख्यमंत्री पर नाराजगी जाहिर की। पन्ना से पूर्व विधायक कुसुम मेहदेले ने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट कर लिखा कि 8 मार्च से लेकर आज तक कम से कम 10 बार फोन लगाया, लेकिन आपने या सेक्रेटरी ने एक बार भी फोन नहीं उठाया।
और भोपाल से एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया, जहां एक शख्स से परेशान महिला ने आत्मदाह कर लिया और फिर उसकी मौत हो गई। दरअसल दम तोड़ने से पहले महिला ने उस शख्स पर गंभीर आरोप लगाए। महिला का वीडियो सामने आया, उस महिला के फोटो को एडिट करके ये शख्स, आरोपी शख्स जिसके बारे में महिला आरोप लगा रही है, वायरल करने के चलते वो परेशान थी। दरअसल आरोप यह है कि इस महिला पर आरोपी शख्स साथ में रहने का दबाव बना रहा था। फोटोज एडिट कर रिश्तेदारों को भेजने के कारण महिला का रिश्ता एक बार टूट चुका है, जो शादी के लिए तय हुआ था। आपको बता दें कि इस पूरे मामले में महिला ने दम तोड़ने से कुछ देर पहले पूरा एक वीडियो बयान जारी किया है और आत्महत्या करने वाली महिला की 3 साल की मासूम बच्ची है। महिला के पहले पति की मौत हो गई थी और आशिया की मां ने यह बताया कि पति की मौत के बाद उसकी दूसरी शादी की तैयारी चल रही थी, लेकिन आरोपी युवक ने कुछ फोटोज वायरल कर दिए जिससे उसका रिश्ता टूट गया। इससे परेशान होकर महिला ने सुसाइड कर लिया। परिजनों ने आरोप लगाया कि आरोपी शख्स उनकी बेटी की आईडी हैक कर लेता था और कई तरह से परेशान किया करता था। आपको बता दें कि इस पूरे मामले में जो अब तक आरोप लगे हैं उसमें बताया जा रहा है कि महिला ने तंग आकर के आत्महत्या की है। पहले आत्मदाह किया और फिर उसे इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन उसकी जान नहीं बच पाई और उसकी मौत हो गई। अब परिजन कार्रवाई की मांग कर रहे हैं, आरोपी के खिलाफ एक्शन लिए जाने की मांग कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि कहीं महिला की शादी तय कर दी गई थी, उसका विवाह कहीं पर किया जाना था, लेकिन बात बन नहीं पाई।
और लड़के ने खुद पसंद करा था कि ठीक है हम कर लेंगे लड़की से शादी, वो हमें उसकी दूसरी पहली शादी से कोई ऐतराज नहीं ना उसकी बच्ची से। पर इसने ना सुनील का जो वो सुनील फोटो जो डालता रहा, इस चक्कर में इन्होंने मना कर दिया। जब इसने मना करा ना तो हमारी लड़की ने इतना बड़ा कदम उठाया।
और नरसिंहपुर से बड़ी खबर आपको बता दें, लूट के आरोपी ने खुदकुशी कर ली। चरगवां लूटकांड के आरोपी रितेश राय ने खुदकुशी कर ली, ट्रेन के आगे कूदकर अपनी जान दे दी। कपड़ों से आरोपी की पहचान हुई है। 2 दिन पहले खुदकुशी की बताया जा रहा है। आपको बता दें कि ये चरगवां लूटकांड के आरोपी की आत्महत्या किए जाने की बात कही जा रही है। बहरहाल अभी जांच का ये पूरा विषय है, क्योंकि कपड़ों से पहचान हुई है। और हमारे सहयोगी आशीष जैन इस वक्त फोन लाइन पर जुड़ गए। आशीष, सिर्फ कपड़ों से पहचान हुई है या और भी आधार हैं कि ये आरोपी रितेश है जिसकी मौत हुई है?
जी, ये पिछले 6 तारीख को ये मामला हुआ था चरगवा थाने में। एक यहाँ कंपनी काम कर रही है जो डैम का निर्माण कर रही है, RVR company का। उसका ये कहना है कि लेबर पेमेंट के लिए जबलपुर के खंडेलवाल मार्ट से वो नगद लेके आते थे और उसका पेमेंट करते थे। तो जो बुलेरो चलाने वाले जो चालक हैं उसका भाई है रितेश राय है। चरगवा थाने में ये मामला 6 तारीख को हुआ है। 6 के बाद रितेश राय के और जो कंपनी के जो जिनके साथ एक वारदात हुई है उन्होंने मामला दर्ज कराया। उसके बाद 3 आरोपियों को पुलिस ने आरोपी बनाया था, उसमें रितेश राय का नाम था। रितेश पिछले 8 मार्च से घर से गायब थे, पुलिस तलाश कर रही थी और इस बीच में चरगवा पुलिस की जो कार्रवाई चल रही थी वहां भी उनके जो परिवार से जो लोग थे उन्हें भी पुलिस वहां कस्टडी में लिए हुए थे। जांच के दौरान पुलिस को ये डेड बॉडी मिलती है ट्रैक पे, और ट्रैक से जब पता किया जाता है किसकी बॉडी है तो एक जिस तरह क्षत विक्षत अवस्था में थी तो अज्ञात मान के इसको पुलिस ने पहले मर्ग कायम किया।
जी
उसके बाद जब कल घर वालों ने पहचान की कपड़ों की।
जी, डिटेल्स आगे आपसे लेंगे। बहुत शुक्रिया फिलहाल आपका इस पूरे मामले पर जानकारी देने के लिए। और उज्जैन से बड़ी खबर आपको बता दें, एक स्कूल वैन हादसे का शिकार हो गई। हादसे में 4 बच्चे घायल हुए और घायल बच्चों का अस्पताल में इलाज जारी है। इस वक्त की बड़ी खबर हादसे से जुड़ी। और ये देखिए हादसे के बाद की कुछ तस्वीर सामने आई है जहां पर एक वैन पलटने से यह हादसा हुआ। हादसे में 4 बच्चे घायल हुए और घायल बच्चों का अस्पताल में इलाज जारी है। और अब खबर सिवनी से, जहां के प्रतापगढ़ गांव में एक शख्स से परेशान होकर 15 वर्षीय किशोरी ने आत्महत्या कर ली। बता दें कि आरोपी युवक उसी गांव का रहने वाला है। युवक किशोरी को चरित्र शंका के चलते परेशान किया करता था, जिससे तंग आकर किशोरी ने आत्महत्या कर ली। घटना के बाद परिजनों में अब गुस्सा है, न्याय की मांग कर रहे हैं। परिजनों ने इस पूरे मामले की शिकायत पुलिस में की है और पुलिस जांच कर रही है। शिवपुरी के करेरा हाईवे पर जनपद सदस्य सड़क हादसे में बुरी तरह से घायल हो गए। मौके पर एम्बुलेंस के लिए फोन किया गया, लेकिन बहुत समय बीत जाने के बाद भी एम्बुलेंस नहीं पहुंची और बहुत देर हो गई, जिसके बाद राहगीरों ने घायल को बाइक से अस्पताल पहुंचाया, लेकिन उसकी जान नहीं बचाई जा सकी। दरअसल ये जो पूरे तस्वीर आप देख रहे हैं, ये उसी समय की तस्वीर है जब मजबूर राहगीरों ने घायल जनपद सदस्य को बाइक से ही ले जाने का तय किया। एम्बुलेंस के लिए फोन किया गया, लेकिन काफी समय बीत जाने के बाद भी एम्बुलेंस नहीं पहुंची, जिसके बाद ये तस्वीर सामने आई। तड़पते शख्स को हॉस्पिटल ले जाना जिसमें काफी समय लग गया। और शिवपुरी में स्वास्थ्य व्यवस्था क्या स्तर रखती है, कितना तत्पर है यहां पर स्वास्थ्य महकमा, आप तस्वीरें देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि सड़क दुर्घटना में तड़पते जिंदगी और मौत के बीच जूझते शख्स को एम्बुलेंस नहीं मिलती, ये तो बहुत बड़ा सवाल है प्रशासन पर। अशोक से हम बात करेंगे, हमारे सहयोगी हैं इस वक्त फोन लाइन पर मौजूद। अशोक, अभी ये जो तस्वीर हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं, ये तस्वीर सवाल है अपने आप में स्वास्थ्य व्यवस्था पर, एम्बुलेंस सर्विसेज पर जो शिवपुरी में इस वक्त चल रही है।
हाँ बिल्कुल, मैं आपको बता दूं कि ये शिवपुरी के करेरा अमोला हाईवे का ये मामला है। यहाँ पर ये बीती रात का ये घटनाक्रम है जहाँ पर एक युवक गंभीर रूप से सड़क दुर्घटना में घायल हो जाता है, सड़क पर तड़प रहा होता है। जब वहां से निकलने वाला एक राहगीर एम्बुलेंस को फोन करता है तो एम्बुलेंस अपने काफी दूरी होने पर बताता है।
हाँ
तब उसके बाद वहां से निकल रहे जनपद सदस्य जो मोनू लोधी करके जो जनपद सदस्य थे, वो जनपद सदस्य उनको अपनी बाइक पर किसी तरह लेकर के पहले करेरा स्वास्थ्य केंद्र पहुंचे, लेकिन दुर्भाग्यपूर्ण घटनाक्रम वहां का भी रहा। वहां से भी इन्हें जब शिवपुरी के लिए रेफर किया गया तो वहां से भी उन्हें शिवपुरी जिला चिकित्सालय लाने के लिए एम्बुलेंस नहीं मिली, तो वे करेरा से भी शिवपुरी तक उसे अपनी बाइक पर ही लेकर के आए। जब उन्हें शिवपुरी जिला चिकित्सालय में उस घायल युवक को भर्ती कराया गया, जहां इस समय उसका उपचार चल रहा है।
जी, और माफ कीजिएगा, चूंकि जानकारी पीछे जो दी गई थी उसमें मौत होना बताया गया था, लेकिन अभी अच्छी बात यह है कि इसका इलाज चल रहा है और अभी वो सुरक्षित है और अब स्थिर हालत है। बहुत शुक्रिया आपका इस पूरे मामले पर जानकारी देने के लिए। और यार रुक रहे एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द लौटते हैं।